Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes. आज हम बनाने जा रहे हैं Chocolate sauce या Chocolate syrup और हम इसे सिर्फ दो ही चीज़ों से बनाएंगे और आप इसे सिर्फ कुछ मिनटों में ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। साथ ही हम इसे बहुत हेल्दी बनाएंगे और बिना किसी प्रिजर्वेटिव के। तो चलिए फिर जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। Chocolate sauce बनाने के लिए हम गैस पर एक पैन रखेंगे, इसमें 2 कप पानी डालेंगे। ये जो कप का साइज़ है ये 250 एम एल है, यानी 250 एम एल का कप है और हमने 2 कप डाला है यानी 500 एम एल यानी आधा लीटर पानी डाला है। और अब हम इसमें 1 कप desi Khaand डालेंगे। Desi Khaand चीनी का एक हेल्दी ऑप्शन है और ये अनरिफाइंड sugar है। ये आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप से या फिर Amazon से मिल जाएगी। उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास desi Khaand नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ये नॉर्मल जो वाइट sugar या चीनी जो हमारे घर में रहती ही है आप वो भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें 1 कप desi Khaand डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें एक उबाला आने देंगे और ये देखिए इसमें उबाला आ चुका है। तो अब हम इसे 3 से 4 मिनट के लिए ऐसे ही उबाल लेंगे अच्छे से। Chocolate sauce बनाने में आप चाहे desi Khaand यूज़ करें या फिर चीनी यूज़ करें, इसका टेस्ट बिल्कुल सेम ही आएगा, टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आता है। और देखिए इसे 3 से 4 मिनट हो चुके हैं उबलते हुए। तो अब हम इसमें यहाँ पर 90 ग्राम dark compound chocolate डाल रहे हैं। ये मोर्डे कंपनी की मैंने ली है। मोर्डे एक ब्रांड का नाम है और इसमें dark compound, milk compound और वाइट कंपाउंड 3 तरह की चॉकलेट आती हैं और मैंने इसमें dark compound chocolate का यूज़ किया है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये अपनी ओरिजिनल क्वांटिटी से आधा नहीं रह जाता। और क्योंकि ये जो पैन है ये काफ़ी इसका मुंह छोटा है और इसमें मैं आपको क्लियरली दिखा भी नहीं पाऊँगी और थोड़ा सा हो सकता है कि उबलने पर ये बाहर भी गिर सकता है, तो मैं इसे थोड़े से बड़े कढ़ाई में शिफ्ट कर रही हूँ ताकि इसका टेक्सचर आप इजीली देख पाएंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। और ये देखिए ये अपनी ओरिजिनल क्वांटिटी से आधा हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे थोड़ा सा और पकाएंगे, यानी जब तक ये अपनी ओरिजिनल क्वांटिटी से 1/3 नहीं रह जाता, यानी इसका जो टेक्सचर और इसकी कंसिस्टेंसी है बिल्कुल सॉसी होनी चाहिए। और ये देखिए इस समय sauce काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है, अपनी ओरिजिनल क्वांटिटी से 1/3 रह गई है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हो सकता है अभी आपको यहाँ पर ये पतला लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडा होगा वैसे वैसे ये और गाढ़ा होता जाएगा। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और चेक करने के लिए आप ये, ये भी टेस्ट कर सकते हैं कि ये देखिए ये स्पून की बैक को अच्छे से कोट कर रहा है। अगर आप इस तरह से एक लाइन बनाते हैं तो ये अच्छे से क्लियरली बन रही है। ये साइन है कि ये sauce अच्छे से रेडी हो चुकी है। अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेंगे। गैस से नीचे उतारने के बाद भी हम इसे अच्छे से चलाते रहेंगे, यानी मिक्स करते रहेंगे ताकि इसके ऊपर कोई भी एक पतली सी लेयर ना जम जाए।
और ये देखिए, हमारी Chocolate sauce रूम टेम्परेचर पर एकदम ठंडी हो चुकी है और अब आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, ये बिल्कुल परफेक्ट है। हमारी Chocolate sauce या Chocolate syrup बनके तैयार है। ये Chocolate sauce बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, स्मूथ, शाइनी और एकदम सिल्की बनी है और आप इसे किसी भी तरह के desserts में, मिल्क शेक्स में, आइसक्रीम्स, पैनकेक्स या बच्चों का कुछ भी आप बनाते हैं जो उनका फेवरेट होता है उसमें डाल सकते हैं, और वो भी बिना किसी हेजिटेशन के, क्योंकि हमने इसे बहुत ही हेल्दी बनाया है बिना किसी प्रिजर्वेटिव के। तो फ्रेंड्स, आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही जो घंटी का बटन है उसे ज़रूर दबा दें। उससे क्या होगा कि मैं जो डेली नया वीडियो अपलोड करती हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। Thank you for watching.